हेलो गाइस, आज हम लोग maths के ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में देखेंगे जो लगभग लगभग सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जो है पूछा जाता है, या फिर कहीं ना कहीं जो है कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इसकी ज़रूरत पड़ती ही है। तो कभी-कभी होता क्या है कि हमको कोई जो है बड़ा सा बड़ा नंबर जो है गिवन होता है और पूछ लिया ये जाता है कि वो नंबर जो है किससे कम्प्लीटली रूप से डिवाइड होगा। ऐसा नहीं है कि ये क्वेश्चन जो है हमसे सॉल्व नहीं होते, क्वेश्चन सॉल्व तो हो जाते हैं, लेकिन ये बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग होता है। और कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम का रूल क्या बोलता है कि आप जितने कम टाइम में जितने ज़्यादा क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते हो उतना ही आपके लिए बेनिफिट होगा, है ना। तो चलिए आज हम लोग देखते हैं कुछ सिंपल tricks के बारे में, जिसके थ्रू हम लोग जो है ये जानेंगे कि कोई बड़ा सा बड़ा नंबर जो है वो किसी भी नंबर से जो है कम्प्लीटली कब डिवाइड होगा। सबसे पहला है हमारा divisibility बाय टू। तो divisibility बाय टू के लिए हम लोग देखते हैं, इसका trick ये है कि किसी भी नंबर के लास्ट में अगर टू, फोर, सिक्स, एट या फिर जीरो आता है तो वो जो नंबर होगा वो टू से कम्प्लीटली डिवाइड हो जाएगा। चलो एग्जाम्पल लेके देखते हैं हम लोग। एग्जाम्पल है हमारे पास फोर्टी एट एंड ट्वेंटी फोर। यहाँ पे जो हमारे पास नंबर है फोर्टी एट ट्वेंटी फोर, इसके लास्ट में एट आ रहा है और फोर आ रहा है। इसका मतलब रूल के अकॉर्डिंग तो होगा कि ये कम्प्लीटली डिवाइड हो जाएगा। चलो प्रूफ करके भी देख लेते हैं। तो इसको टू से डिवाइड जब करेंगे तो यहाँ पे होगा क्या, टू टू जा फोर एंड टू फोर जा एट, कम्प्लीटली डिवाइड हो गया। सिमिलरली यहाँ पे टू वन जा टू, टू टू जा फोर। तो ये जो नंबर है जिसके लास्ट में टू, फोर, सिक्स, एट और जीरो आ रहा है वो कम्प्लीटली रूप से क्या होगा, आपका टू से डिवाइड होगा। अगला है हमारा divisibility by three. Divisibility by three के लिए हमारे पास रूल होता है वो ये है कि जितना बड़ा सा बड़ा नंबर दिया हो उस नंबर के हर एक डिजिट को हम लोग अगर सम करते जाएं, that means हर एक डिजिट को हम लोग जोड़ते जाएं, तो जोड़ने के बाद जो भी नंबर मिलेगा अगर उस नंबर को भी हम लोग जो है थ्री से डिवाइड करते हैं, जैसे कि यहाँ पे गिवन है नंबर फोर हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स, तो फोर हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स में आपका नंबर क्या है फोर टू सिक्स। अगर मैं फोर टू और सिक्स को जोड़ता हूँ तो मेरे को एक नंबर मिलता है वो है ट्वेल्व। अगर मैं इस ट्वेल्व को थ्री से जो है डिवाइड करता हूँ और ट्वेल्व को थ्री से डिवाइड करने के बाद मुझे जो है ये कम्प्लीटली डिविजिबल हो जाता है, तो फिर ये जो फोर हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स है वो भी पूरी तरह से थ्री से डिवाइड हो जाएगा।
अच्छा, अगला trick क्या है? अगला trick ये है कि अगर मैं इसको जो है लास्ट तक ऐड करूं, अभी तक तो हम देख रहे थे एक बार ऐड करने के बाद ना, अगर मैं क्या करूं इसको कंटिन्यूअसली ऐड करते जाऊं ऐड करते जाऊं और लास्ट में मेरे को थ्री, सिक्स या नाइन मिलता है। जैसे कि यहाँ पे मेरे पास एक एग्जाम्पल था, एग्जाम्पल में आपको गिवन है कि फोर हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स, इसको हम लोग जो है एक बार ऐड किए क्या मिला, ट्वेल्व मिला। अब इस ट्वेल्व को भी मैं अगर ऐड करता हूँ तो मेरे को क्या मिलेगा, थ्री मिलेगा। तो ऐसे वन नंबर के आते तक अगर मैं ऐड करूँ और ऐड करने के बाद मेरे को थ्री, सिक्स या फिर नाइन मिलता है तो फिर वो नंबर जो है कम्प्लीटली रूप से आपका जो है थ्री से डिवाइड होगा। यहाँ पे आपका जो है थ्री मिल गया। ऐसे ही आपके पास नीचे एक और एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल में गिवन है nine thousand eight hundred sixty four. तो nine thousand eight hundred sixty four में से आप nine plus eight plus six plus four करते हो तो फिर आपको क्या मिलेगा, ट्वेंटी सेवन। अब इस ट्वेंटी सेवन में आप टू प्लस सेवन कर रहे हो तो आपको मिल रहा है नाइन। इसका मतलब ये जो नंबर है वो भी कम्प्लीटली रूप से थ्री से डिवाइड होगा। तो ये था आपका थ्री से डिविजिबल का trick. अगला है आपका divisibility बाय फोर। तो divisibility बाय फोर के लिए हमारा जो trick होगा या फिर हमारा जो रूल है वो ये बोलता है कि चाहे कितना सा भी बड़ा नंबर हो, है ना, आपका कितना भी जो है लार्ज नंबर हो, कुछ भी हो, आपको सिर्फ और सिर्फ लास्ट के दो नंबर को ही देखना है। किसको देखना है, लास्ट के दो नंबर को देखना है। और लास्ट के दो नंबर को देखने के बाद क्या करना है, अगर लास्ट का दो नंबर जो है आपका जो है कम्प्लीटली फोर से डिवाइड हो जाता है, चाहे कोई भी नंबर हो, लास्ट का दो नंबर जो है आपका जो है फोर से डिवाइड हो जाता है, इसका मतलब वो पूरा का पूरा गिवन नंबर जो होगा वो फोर से डिवाइड हो जाएगा। जैसे कि मेरे पास यहाँ पे ट्वेंटी फोर है, थर्टी टू है, है ना, इसमें ट्वेंटी फोर है, एक में थर्टी टू है। अगर आपका ट्वेंटी फोर फोर से कम्प्लीटली डिवाइड हो जाता है, अगर आपका थर्टी टू फोर से कम्प्लीटली डिवाइड हो जाता है, इसका मतलब थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर भी फोर से कम्प्लीटली डिवाइड हो जाएगा एंड आपका एट हंड्रेड थर्टी टू भी कम्प्लीटली फोर से डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पे फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर एंड फोर एट जा थर्टी टू। तो यहाँ पे ट्वेंटी फोर भी कम्प्लीटली डिवाइड हो रहा है और आपका थर्टी टू भी कम्प्लीटली डिवाइड हो रहा है। इसका मतलब जो गिवन नंबर है वो भी आपका फोर से कम्प्लीटली डिवाइड होगा।
इसी में सेकंड है आपका, अगर आपका जो नंबर है, गिवन नंबर है, उसमें अगर जो है लास्ट के दो डिजिट जो हैं, जो हैं, है ना, लास्ट के दो नंबर जो हैं आपको क्या मिलते हैं, जीरो जीरो मिलते हैं। मिनिमम रिक्वायरमेंट है लास्ट के दो नंबर जो हैं जीरो, हो सकता है तीन नंबर हो, चार नंबर हो, पाँच नंबर हो। तो अगर आपको लास्ट का जो है दो नंबर जो है जीरो आता है तब भी वो पूरा का पूरा नंबर जो है क्या होगा, आपका फोर से कम्प्लीटली डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे एग्जांपल है आपका हंड्रेड का, हंड्रेड का भी आप जो है फोर से डिवाइड करते हो तो क्या होता है, ट्वेंटी फाइव आता है। तो ये तो हो गया आपका फोर से। नेक्स्ट है आपका divisibility बाय फाइव। ये आपका बहुत ही इजी है दोस्तों। इसके लिए आपका सिंपल trick क्या है, आपका कोई भी नंबर हो आपको सिर्फ लास्ट के नंबर को देखना है और लास्ट के नंबर को देखने के बाद आपको क्या करना है, अगर लास्ट का जो नंबर है वो जीरो हो या फिर फाइव हो, लास्ट का नंबर या तो जीरो हो या तो फिर फाइव हो, तो पूरा का पूरा नंबर जो है फाइव से आपका डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका एग्जाम्पल गिवन है twenty five thousand six hundred twenty, two thousand four hundred fifty, eighty five thousand six hundred eighty. सारे नंबर्स में आपके लास्ट में क्या आ रहे हैं, जीरो। तो ये सारे के सारे जो नंबर होंगे वो फाइव से क्या होंगे, डिवाइड होंगे। चलो हम एक एग्जांपल के थ्रू जो है इसको डिवाइड करके देखते हैं। हम लोग जो है कोई और नंबर ले लेते हैं जिसमें लास्ट में क्या हो, फाइव हो। यहाँ पे हम लोग जो है फाइव से डिवाइड करके देखते हैं। चलो तो यहाँ पे डिवाइड करके जब भी देखेंगे तो क्या होगा, फाइव वन जा फाइव, अच्छा वन बचेगा इसमें, टू को ले लेंगे तो क्या हो जाएगा ट्वेल्व, फाइव टू जा क्या होगा टेन होगा, फिर आपके पास बचेगा सिर्फ टू बचेगा, देन आपका फाइव बचा है उसको ला लेंगे तो ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, एंड फाइव फाइव जा क्या होता है ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ पे हमने देखा कि कोई भी नंबर जो होगा उसके लास्ट में या तो जीरो हो या तो फाइव हो, तो वो कम्प्लीटली रूप से फाइव से डिवाइड हो जाएगा। आपका नेक्स्ट है divisibility बाय सिक्स। तो divisibility बाय सिक्स के लिए आपको करना क्या है, आपका divisibility बाय सिक्स का रूल ये है कि अगर कोई भी नंबर जो है आपके पास है वो एक साथ दो और तीन से, कहने का मतलब आपका एक साथ जो है टू और थ्री से जो है कम्प्लीटली रूप से डिवाइड हो जाता है, तो आपका पूरा का पूरा नंबर जो है सिक्स से भी जो है कम्प्लीटली रूप से डिवाइड होगा। चलो एक छोटा सा एग्जाम्पल लेके देखते हैं। छोटा सा एग्जाम्पल क्या होगा हम लोग लेके देखते हैं। चलो ट्वेंटी फोर लेके देख सकते हैं।
है ना। तो 24 के, अब देखो हम लोग जो है ऐसा नहीं करेंगे कि 2 से भी डिवाइड करेंगे 3 से भी डिवाइड करेंगे, क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि ऊपर हम लोग जो है इसका रूल देख चुके हैं, है ना। तो वही रूल का अप्लाई करेंगे और रूल का अप्लाई करके हम लोग जो है इसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे देखो अगर मैं बात करूँ क्या वो 2 से डिवाइड होता है, क्या 2 से डिवाइड होगा कि नहीं होगा? हाँ, लास्ट में इसका 4 है, इसका मतलब ये 2 से डिवाइड होगा। चलो मैं 3 से डिवाइड होगा कि नहीं होगा इसको देखने के लिए क्या करूँगा, मैं क्या करूँगा 2 और 4 को ऐड करूँगा। अगर मेरा जो है 3, 6 या फिर 9 आता है तो फिर वो 3 से भी डिवाइड होगा। यहाँ पे 6 है, इसका मतलब 3 से भी डिवाइड होगा। अगर ये दोनों नंबर से डिवाइड हो रहा है इसका मतलब ये 6 से भी डिवाइड होगा। तो 6 वन जा सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर। सिमिलरली हमारे पास कुछ कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं यहाँ पे 4554। तो लास्ट में आपका देखो दोस्तों, लास्ट में आपका गिवन है 4, तो इसका मतलब ये तो 2 से डिवाइड होगा, 3 से डिवाइड होगा कि नहीं होगा, 3 से डिवाइड होगा कि नहीं होगा, इसके लिए हम लोग चेक करते हैं। Four plus five nine, nine plus five fourteen and fourteen plus four eighteen, कितना हो गया हमारे पास 18। अब 18 को भी हम लोग जो है 1 प्लस एट करेंगे, क्या होगा 9, इसका मतलब हमारे पास 9 आ गया। तो ये नंबर जो है 3 से भी डिवाइड होगा। अगर ये 2 से और 3 से दोनों से डिवाइड हो रहा है इसका मतलब क्या होगा, ये कम्प्लीटली रूप से 6 से भी डिवाइड होगा। कम्प्लीटली रूप से किससे डिवाइड होगा, 6 से। चलो कुछ कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं, इसको आप लोग सॉल्व कीजिए। एंड सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो है पॉइंट है ये होगा कि जो भी नंबर आपका 6 से कम्प्लीटली डिवाइड होगा, है ना, जो नंबर 6 से कम्प्लीटली डिवाइड होगा वो जो है हमेशा इवन नंबर ही होगा। कभी भी ऑड नंबर जो है कम्प्लीटली 6 से डिवाइड नहीं होता। ऑलवेज जो 6 से कम्प्लीटली डिवाइड होगा वो होगा इवन नंबर। तो ऐसे ही जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक कीजिए। आई होप दोस्तों ये आपके लिए जो है बहुत इंपॉर्टेंट होगा और ये आपके लिए हेल्पफुल होगा। धन्यवाद।